Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी LOTO के बारे में कि LOTO system होता क्या है, इसे हम कैसे यूज़ करते हैं और इसका safety से क्या रिलेशन है, इसे कब और क्यों यूज़ किया जाता है, इन सब के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। और अगर LOTO को हम यूज़ करते हैं, LOTO system को अगर हम यूज़ करते हैं तो इससे हमें क्या बेनिफिट्स होते हैं, इन सब के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए, जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा स्क्रीन पे, जो LOTO लिखा हुआ है यहाँ पे, LOCKOUT TAGOUT, ठीक है। अब यहाँ पे एक लॉक भी दिख रहा है, अब आपको एक टैग भी दिख रहा है, ठीक है। पर इसका मेन यूज़ क्या है, ये क्यों यूज़ किया जाता है? तो देखिए, ये यूज़ किया जाता है हज़ार्डियस एनर्जी को कंट्रोल करने में। मतलब कोई भी ऐसे खतरे वाली चीज़ जो रिलीज़ हो रही है उसको कंट्रोल करने के लिए ये LOCKOUT TAGOUT system use किया जाता है। अब हज़ार्डियस कैसे, हज़ार्डियस सिचुएशन कैसे रिलीज़ हो रही है, एनर्जी कैसे रिलीज़ हो रही है, इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ कि कैसे और कब यूज़ किया जाता है ये LOTO system. तो बेसिकली LOTO system है क्या, ये एक टेक्निक है जो कि प्रिवेंशन कर रही है, प्रिवेंट कर रही है किसी भी हज़ार्डियस एनर्जी को रिलीज़ होने से, उसको पहले से ही मेंटेनेंस करने के लिए प्रिवेंट कर रही है। LOTO system का मतलब होता है कि अगर हमने LOTO system इंडिकेट कर दिया, लगा दिया, तो वहाँ का जो वर्क हो रहा है उसको मेंटेनेंस करने के लिए वहाँ पे एक टैग लग गया, ठीक है। अब ये परफॉर्म कैसे किया जाता है, मैनुअली कोई भी पर्सन, जो भी पर्सन वहाँ वर्क कर रहा है, जो safety डिपार्टमेंट का पर्सन है, वो वहाँ आके इसको लॉक और टैग लगा देगा और एनर्जी जो भी वहाँ से, जो भी मशीन है, जो भी वर्क हो रहा है, उस मशीन को क्या आइसोलेट कर देगा, ठीक है। अब क्या होता है, LOTO जो स-, LOTO system जो है वो कभी भी सिंगल प्लग में यूज़ नहीं किया जाता है। ऐसा नहीं कि मतलब कोई भी प्लग हो और वो कनेक्टेड हो और LOTO system लगा दे, ऐसा नहीं होता है। कोई भी equipment है उसे अनप्लग किया जाता है, उसके बाद उसकी सारी सप्लाईज बंद की जाती हैं, उसके बाद उसमें लॉक और टैग लगाया जाता है। अब एक एग्जांपल देती हूँ जिससे आपको जल्दी समझ आए। इंडस्ट्री है या कोई भी वर्क प्लेस है, वहाँ पर एक मशीन में क्या हुआ, फॉल्ट आ गया, कोई पर वर्कर जो है वो वहाँ काम कर रहा है, वो उसने अज्यूम कर लिया या फिर कुछ भी इलेक्ट्रिक शॉक आ गया उसमें से, या वो वर्क ठीक से नहीं कर पा रही है, तो क्या किया उसने इन्फॉर्म कर दिया जाके कि इस मशीन से ऐसी आवाज़ आ रही है, अजीब सी आवाज़ आने लगे, ठीक है, वर्क ठीक से ना कर रही हो, तो क्या हुआ उसने बता दिया जाके कि इस मशीन में ये ख़राबी आ रही है। अब क्या होगा, वहाँ से safety डिपार्टमेंट से जो भी वहाँ पे safety डिपार्टमेंट है या कोई और हेड है, वो आएंगे, उसे चेक करेंगे कि इसमें है क्या प्रॉब्लम।
जो भी प्रॉब्लम वो देख लेंगे, उसके बाद क्या होगा, सारी सप्लाईज बंद कर दी जाएंगी उस मशीन की, पूरा ब्लॉक कर दिया जाएगा सिस्टम और उस पर लॉक लगा दिया जाएगा और टैग लगा दिया जाएगा। लॉक इसलिए कि ताकि उसे दोबारा कोई यूज़ में ना ले सके और टैग इसलिए कि ताकि लोगों को पता चल सके कि ये मशीन जो है अभी वर्किंग कंडीशन में नहीं है तो इसे स्टार्ट ना करें, ठीक है। तो Loto system का मतलब ये होता है लॉक आउट और TAGOUT, मतलब ताला लगा देना और टैग लगा देना, ताला लगा देना और बता देना कि ये ख़राब है अभी इसे यूज़ में ना ले। अब देखिए ये अगर Loto system हम अप्लाई कर देते हैं तो इसके क्या बेनिफिट्स रह सकते हैं और कैसे safety प्रिकॉशंस रह सकते हैं, कैसे safety मेंटेन हो जाएगी। सबसे पहले तो ये नोटिफिकेशन जो नोटिफाई जो इस पर करेंगे ये इतना इफेक्टेड है कि सभी एम्प्लॉयज़ को पता चल जाएगा कि ये मशीन और equipment है ये शट डाउन कर दिया गया है, लॉकड आउट कर दिया गया है, इस पर अभी वर्क नहीं हो सकता, ठीक है। जो भी equipment शट डाउन कर रहे हैं, equipment या मशीन जो भी शट डाउन कर रहे हैं, उसका जो नॉर्मल प्रोसीजर है उसे यूज़ करने का, वो सारा हमें ब्लॉक कर देना है। उस मशीन को, उस equipment को पूरा आइसोलेट कर देना है। जो भी इलेक्ट्रिकल पावर भी अगर उसमें सप्लाई हो रही है तो वो बंद कर देना है, पूरी तरीके से उसे बंद करने के बाद आइसोलेट कर देना है, ठीक है। जो भी स्विच हैं, ठीक है, जो भी स्विच हैं उसमें उन सब स्विचेस को बंद करके एनर्जी कंट्रोल जो है उसे कंट्रोल करके उसके बाद लॉक लगाया जाएगा। सब कुछ चेक करने के बाद, ऐसा ना हो गलती से वो मशीन कोई चालू कर दे आके। LOCKOUT TAGOUT तो हमने कर दिया, मान लीजिए किसी ने देखा ही ना हो और चालू कर दे, तो उसकी सारी सप्लाईज बंद करने के बाद LOCKOUT TAGOUT होगा। उसके बाद मतलब बिल्कुल श्योर हो जाना, मतलब यहाँ लिखा हुआ ना वेरीफाई लॉक लॉकआउट, तो बिल्कुल श्योर हो जाना कि अभी ये मशीन अभी वर्क नहीं करेगी, तो इस पर अभी क्या लगा दो, LOCKOUT TAGOUT, उसके बाद लगाएंगे, ठीक है। पूरा टेस्ट कर लेंगे कि ये अब शुरू नहीं हो पाएगी मशीन, कैसे भी करके स्टार्ट नहीं हो पाएगी, उसके बाद हम इसे क्या करेंगे, LOCKOUT TAGOUT कर देंगे। अब इससे क्या फ़ायदा हुआ अपना, जो मशीन ख़राब थी उससे किसी को हार्म नहीं हुआ, कोई अनजाने में भी उसे चालू नहीं करेगा, है ना। अब ये चालू कब होगी, LOCKOUT TAGOUT लगा हुआ है, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि कोई उसे मशीन को ठीक करने आया और LOCKOUT TAGOUT जो है Loto जो है वो हमने हटा दिया, तो क्या होगा, जो पर्सन उसे ठीक कर रहा है उसको तो हार्म हो सकता है ना फिर, तो तब भी नहीं हटाएंगे। पहले वो मशीन ठीक हो जाएगी, वर्क उसमें चल रहा होगा वो भी ठीक हो जाएगा, जब बिल्कुल श्योर हो जाएंगे कि अभी ये ठीक है, अब हम इसे चालू कर सकते हैं, उसके बाद इसे रिलीज़ किया जाता है। कैसे रिलीज़ किया जाता है ये भी मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए ये जो Loto system है इसे रिलीज़ कैसे किया जाता है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले मशीन जो भी ठीक हो रही थी वो ठीक हो रही है, ठीक है, अभी ठीक हो गई है, तो इंस्पेक्ट करेंगे पहले पूरे एरिया को और उस equipment को कि अब ये वर्किंग कंडीशन में आ गया है या नहीं, ठीक है। जितने भी मशीन गार्ड्स थे वो सारे प्लेस पर हैं या नहीं, ये भी चेक करेंगे।
जो भी टूल्स उसके लिए यूज़ हो गए हैं वो सारे वहाँ से हटा दिए गए हैं उस equipment से या नहीं। ऐसा तो नहीं कोई वहाँ पे वर्कर काम कर रहा है, कोई equipment जो भी टूल्स उसने यूज़ किए उस equipment को ठीक करने के लिए वो टूल गलती से रह गया हो उस मशीन के आसपास या उसके अंदर रह गया हो, तो ये भी चेक कर लेना है, ठीक है। सबको इन्फॉर्म कर देना है कि अब ये startup कंडीशन में आ गई है। फिर पूरा कन कनेक्शंस है वो क्या करना है, रिस्टोर कर रहा है पूरे system को। उसके बाद लॉग आउट और TAGOUT हटाने हैं, लॉग्स और टैग्स हटाने हैं, रिस्टोर करना है equipment को नॉर्मल तरीके से जैसे किया जाता है। उसके बाद उसे कंडक्ट करेंगे कि ये नॉर्मल startup के लिए अब रेडी है। तो ऐसे Loto system जो है वो रिलीज़ किया जाता है, ठीक है। ठीक है, अब जब ये रिलीज़ कर रहे हैं हम Loto system तो इंस्पेक्शन करना, इंस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है एक बार, जिससे कि जो भी चीज़ें हमने उसे ठीक करने के लिए यूज़ की थी वो सारी हमने हटा ली हैं या नहीं। ऐसा ना हो कि हमने ठीक तो कर दिया और उसे दोबारा चेक नहीं किया तो फिर से कोई प्रॉब्लम आ जाए और जिसकी वजह से कोई ऐसी अनसेफ कंडीशन बन जाए। तो ये चीज़ें भी ज़रूरी होती हैं कि पहले ये चेक करना, जब मशीन ख़राब हो गई तो चेक करना उसका सारा system जो है वो पूरा ब्लॉक कर दिया है, एनर्जी जो भी जो भी करंट उसमें फ़्लो हो रहा था वो सब ब्लॉक कर दिया है यानी उसे ठीक से आइसोलेट कर दिया है यानी। उसके बाद जब वो चालू होने वाली उसके पहले भी हमें चेक करना होगा कि गलती से कोई सामान अंदर तो नहीं रह गया या कोई भी ऐसी चीज़ या कोई वायर कोई ऐसा ढीला तो नहीं है। ऐसा सब चीज़ चेक करके उस लॉग आउट और TAGOUT को हटाते हैं, ठीक है। पूरी चीज़ें चेक करने के बाद ही हटाया जाता है, ठीक है। तो ये सारे रिलीज़ फॉर्म थे लॉग आउट के, TAGOUT के रिलीज़ फॉर्म्स थे किसके, Loto system के। अब Loto system क्या होता है आपको समझ आ गया होगा और इसे हम क्यों यूज़ करते हैं ये समझ आ गया होगा, है ना। तो ऐसे ही अगर हम फॉलो करते हैं log out tag out procedure तो हम खुद को सेफ़ रख सकते हैं, अपने वर्क प्लेस को भी सेफ़ रख सकते हैं और ऐसा कोई भी अनसेफ कंडीशन बनने से रोक सकते हैं और कोई एक्सीडेंट भी क्रिएट नहीं हो पाएगा, ठीक है। अब देखिए ये पिक्चर में आपको दिख रहा होगा इसमें क्या है, ये फ़ैन जो है ये क्या है वर्किंग कंडीशन में नहीं है, तो ये यहाँ से पूरा ऑफ कर दिया है मेन पावर, यहाँ पे लॉग और टैग लगे हुए हैं। उसके बाद वर्कर वहाँ ठीक कर रहा है। अब जब ये ठीक हो जाएगा तो ये लॉग आउट TAGOUT हट जाएगा और वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा। तो ये Loto system जो है वो फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही है safety में छोटी छोटी चीज़ें अगर हम ध्यान देंगे तो हम सारा वर्क सेफली और सिक्योरली कर सकते हैं। So thank you.